अगर आपको पता चले कि आपके फादर जो आपसे बहुत प्यार करते हैं वो एक किड्नावर और एक मुर्डरर है तो आप क्या करोगे इसी interesting एक concept के साथ आज की मुवी आती है आज की मुवी का नाम है Blood and Ties यह एक Korean मुवी है एक real से incident को लेकर उसका एक fictional रूप इस मुवी में दिखाया क्या है तो चले इस मुवी को explain करना start करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका नाम है देउन यह हमें hospital bed पर दिखती है यह unconscious है और अपने पीता की यादे उसे आ रही है बच्पन से इसके फादर इससे बहुत प्यार करते थे एक बास school में फादर इसे लेने के लिए पर यह कही दिख नहीं रही थी फादर बहुत ही चिंदित हो गए थे जब देउन उन्हें दिखी तो इसे गले लगा लिया था फादर ने कहा था कि कही भी मुझे छोड़ कर मत जाना मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकूंगा देउन को भी यह पता था और छोटी देउन बोली थी कि मैं तुम्हारा दिल हूँ अ बहुत ही बुरी चीज़ है जब तक सब कुछ खतब नहीं हो जाता तब तक तुम्हें गीवप नहीं करना है यहां घर में फादर और डॉटर की फोटो दिखती है जहां पर लिखा होता है कि डैडी मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ यह सबहा में देउन का बच्पन द लिया था जिस बच्चे को किड्नैप किया था उसके फादर से बहुत सारे पैसे लिये थे उसके बाद भी उस छोटे लड़के को मार डाला था यह जो केस है यह जो केस है इसका अब स्टैच्यू आफ लिमिटेशन आने वाला है इसका मतलब है अब पुलिस जादा इसमें इन्विस्टिकेशन नहीं कर सकते क्योंकि इस केस को अब 15 साल हो चुके है अब पुलिस को इन्विस्टिकेशन डॉप करनी पड़ेगी देवन की फ्रेंड्स को इस सही नहीं लगता यह जब देवन से बुचते है तो देवन भी खहती है इन जैसे लोगों को मार डालना चा सुनमन हमेशा काम करते रहते हैं यहां भी इस रेश्टिकेशन में वो काम ही कर रहे होते हैं देवन फिर अवरे फ्रेंड्स को उन से मिलाती है देवन का बॉइफ्रेंड है जो पुलिस की इंट्रांस एक्जाम देने वाला है अमने फादर से वो से मिलाती है देवन का बॉ लगता है देवन का एजूकेशन खतम हो चुका है और उसने इंट्रांस एजाम दिये उसे जनरेलिस्स बनना है उसका इंटरव्यू भी आच्छा गया था तो इसका आज रिजर्ट लगने वाला है सुनमन और देवन दोनों गाड़ी में बढ़ते हैं और इस इंटरव्यू का रिजर्ट देखते हैं यहाँ पर इंटरव्यू में देवन फिर से फेल हो जाती है देवन फिर जिसने इंटरव्यू लिया था उनकी कंपणी को कॉल लगा थी है यह इंटरव्यू में क्यों फेल हुई इसका रिजर्ण उससे नहीं मिलता यह बहुत ही गुस्य में होती है स की चो लो हम एक चालेंच करते हैं gher पर एक विग के लिए को बरतन मानजेगा इनका चैलेंज होता है हमैशा इसमें न हार जाती है पर इस बार भी अपने फ्रेंड्स के साथ मूवी देखने के लिए यह मूवी भी जो किड्नाइपिंग होई थी 15 साल पहले इस पर यह बेस्ट होती है इसी मूवी के वज़े से फिर से न्यूज वेगरा चल रही होती है इस मूवी की साइड एंडिंग देखकर देवन को बहुत ही बुरा लगता है पर इस मूवी के लास्ट में एक्चुल किड्नाइपर का वोईस होता है इसमें बताया जाता है कि अगर आपको यह पता होगा कि वोईस किसका है तो प्लीज आप पुलिस को कॉंटाइक कीजिएगा अब यहाँ जो ठेटर में मूवी चल रही है इसका भी एक्समेंशन मेरी कि यह मूवी बेस्ट थी आज की मूवी हम जो एक्स्प्रेंड करें है उसके बात क्या हुआ होगा इसका फिक्शनल रूप इन्होंने लिया है फिर से हम एक्स्प्रेंशन की ओर बढ़ते है अब देवन फिर से मर्डर का वोईस सुनती है इस क्लिप में बोला गया होता है क कि कभी की-ब नहीं करना चाहिए जब तक सब कुछ खतम नहीं हो जाता तब तक कुछ भी खतम नहीं है देवन को अब रियालाइस होता है यह तो उसके फादर केती थे एए वोईस उसकी फादर से बहुत मैज करती है और एक कोड़ भी यह समझ नहीं पाती यह हो क्या रहा ह यह बहुत भी बड़े शॉक में होती है मुवी खत्म हो जाने एक बात इसके friends discuss करते है इसके friends को लगता है कि यह voice उन्हें सुनी है देवन की friend कहती है कि यह तो तुमारे father जैसी voice थी देवन उसे डाटती है और कहती है यह कह कुछ भी बोल रही हो इसकी फ्रेंड भी इससे अपुलोजाइस करती है और यहाँ से चले जाते है रात में देवन इंटरनेट से फिर से रेकॉर्डी निकालती है और यह सुनती है यह जब सोती है तो इससे सपना आता है इसके फादरी किर्णाइपर है तो उन्हें कंफरंट करती है इसके फादर में मान जाते है इस बुरे सपने से उठती है जब सुबह होती है तो फादर ने बहुत सारा खाना इसके लिए बनाया होता है पर आज इससा कुछ भी खाने का मोन नहीं होता देउन की फ्रेंड ने जिसने कहा था कि उसके फादर की आवास थी उसके साथ वो रेस्टोरन में आती है इसकी फ्रेंड कहती है कि यह बहुत ही सौरी हूँ, मुझे ऐसा कुछ भी कहना नहीं चाहिए था तुम्हारे फादर तुम्हारा बहुत ही केर करती है, यह कभी भी वो कर नहीं पाएंगे यह फ्रेंड कहती है कि जब मुझे पता चला था कि मेरे फादर का आफेर है तभी मुझे बहुत ही बुरा लगा था यह अजीब बजीब चीज़े करने लग गए थी, देउन भी यह सब सुनने में इंट्रेस्टेड हो जाती है देउन पुछती है कि तब तुमने क्या किया था, उसकी फ्रेंड कहती है कि मैंने उनके मोबाइल, उनका लैप्टॉप, यह सब चीज़े चेक की थी देउन को भी आइड़ा अच्छा लगता है, और अब फादर के लैप्टॉप वेगरा वो चेक करने लग जाती है यहाँ PC में फादर ने पॉन फिल्म डाउनलोड्स कियो थी है, यह उसे दिखती है देउन को यह फिल्म मिल चुकी है, यह फादर देख लेते है, फादर मना कर देते है कि यह मेरित थी ही नहीं जब हमने बाइक किया होगा, तब यह आ चुकी होगी देउन जब हमने फ्रेंड को यह कहती है, तो यह दोनों पहुत हस्ती है देवन की friend कहती है तुम्हारे father भी एक mail है उनकी भी physical needs होंगी और ये दोनों और भी हसती है देवन को अब confirm करना ही है कि उसके father murderer नहीं है उसके father हमेशा weekends पर fishing के लिए जाते है पर कभी भी कोई भी fish नहीं लाते ये उसे बहुत ही suspicious लगता है और अब father का पीछाओ करने लग जाती है ये father की पीछे जाती है तब उसे पता चलता है कि एक अमेर घर पर उसके father काम करते है ये weekends पर जाकर सब साफ सपय करकर आते है रात में देवन देखती है कि उसके father club के बाहर काम कर रहे है एक अमेर लड़क कि father को मारने वाले होती है तब ही देवन वहाँ पहुच जाती है देवन इसे रोक लेती है और देवन और इस लड़की का अब बहुत ही अब जखड़ा हो जाता है डारेक्ली यह सब पुलिस स्टेशन में दिखाये जाते है फादर पुलिस को कह रहे होते है कि यह सब गलती कर रही होती है यह कहती है कि आपके बाल सफेत हो चुके है फादर कहते है कि इस सफेत बालों का क्या अभी तो वह जवान है अभी तो बहुत सारी चीज़े कर सकते है देवन अब सिरेस हो जाती है और पुछती है कि आपने कभी कुछ शादी क्यों नहीं की फादर कहते है कि वारे character introduce होता है इसका नाम है Shin in पर नज़र रख रहा होता है जब दयोन घर से बहुत राइबरियरी में चाती है तो वह दो भख चाता है Shin दयोन से बाते करने लग जाता है और कहते है तुम्हारे फादर के बारे में तुम्हारे बारे मुझे सब कुछ पता है ये फिर एक लेटर देवन को देता है ये लेटर देवन के फादर के लिए है ये फादर को इस लेटर में ब्लैक मेल कर रहा होता है इसके बाद वो फादर को भी कॉल लगाता है ये फादर को कहते हैं कि अब मैं कोरिया आ चुका हूँ मैं हमेशा अब यही रहने वाला हूँ ये पैसों की डिमान करता है कहते हैं कि मेरी सिस्टर अब बिमार है उसे कैंसर है इसे वज़े से उसे पैसे चाहिए फादर कहते हैं कि मैंने बहुत सारे तुम्हें पैसे दे दिये हैं अब फादर उसे पैसे नहीं दे सकते हैं तेकि अगर तुमने मुझे पैसे नहीं दिये तो मैं देवन को सब कुछ सच चस बता दूँगा फादर ने देवन को कहा होता है कि उसके मदर मर चुकी है पर एक्चुल में ऐसा नहीं है देवन की मदर जिन्दा है और शीन की सिस्टर ही उसकी मदर है रात में फिर से देवन को शीन का कॉल आता है फादर अब उसे कहते है कि जरा वेट करो तो इस सब पैसे में दे दूंगा अब थोड़े दिन हो जाते है पर फिर भी वो उसे इग्नोरी कर रहे है देवन को ये लेटर सस्पिशेस लगता है पर वो अपने फादर को अब कंफरेट नहीं करती आदमे शिन इनकी घर पर आ जाता है इसी दिन देवन की मदर मरी थी ये उसके फादर नहीं उसे कहा था इसलिए वो डिनर वगरा कर रहे होते हैं मदर की फोटो वहाल लगाई हूती है शिन जब ये सब देखता है सब खाना वगरा वो गिरा देता है वो कहता है ये क्या चल रहा है शिन कहता है तुम्हारे फादर को गिल्टी मेसुस हो रहा है इसलिए ये सब वो कर रहे है फादर शिन को कहते है कि बाहर जाकर हम बात करते है पर ये मानने रहा होता फादर जोर से इसे जहापड लगाते है उसे कहते है कि तुम ये सब करने के लिए मर सकते हो शीन बोलता है कि तुम कहते हो ये जब तक सब कुछ खतम नहीं हो जाता तब तक कुछ भी खतम नहीं होआAT कभी गिवप नहीं करना चागए या कहकर वहाँ से चला जाता है रात में देहुन सो नहीं पाती फादर के सब ड्रॉवस वगरा चेक करने लग जाती है इसी ड्रॉवस में उसे एक रिसिप्ट मिलती है यह एक हॉस्पिटल की रिसिप्ट है और यहाँ हस्बन और वाइफ का नाम लिखा गया है यह ना वो पहचान नहीं पाती इसके बाद हम देखते है कि फादर फिर से शिन को मिलने के लिए आए है शिन को कह रहे होते है कि सब कुछ पैसे में तुमें दे दूँगा थोड़े से पैसे वो शिन को दे देते है इसके बाद हम देखते है कि दे उनको वो नाम तो मिले है पर उन नाम का करना क्या है यह उसे मालूब नहीं होता उसके फ्रेंड का कोई फ्रेंड होगा जो पुलिस की इंडराज में पास हो गया होगा तो उसे यह इंफॉर्मेशन निकाल सकता है कि दो नाम किसके है तो अपने बॉइफरेंड से अब वो हेल्प लेती है उसका बॉइफरेंड भी यह करने के लिए मान जाता है अपने फ्रेंड से हैप लेता है यह सब इंफॉर्मेशन निकलवाने के लिए रात में देवन के बॉइफरेंड को इंफॉर्मेशन मिल जाती है यह आदमी और वो औरत कोन था बॉइफरेंड का फ्रेंड बहुत ही परिशान है मूवी के आज आने के बाद मीडिया से बहुत ही प्रेशर बढ़ चुका है इस केस को पुलिस को जल्दी से सौल करना है पर यह करनी पा रहे है इसके बाद हम देखते हैं कि बॉइफरेंड देवन के पास आजाता है देवन को कहता है कि जिस आदमी का तुमने मुझे नाम दिया था वो 1995 से एक्टिव नहीं है उसके पहले रॉबरी वेगरा इस तरह की चीज़ें उसनी की थी 1985 में ही अबडक्शन और मर्डर यह सब हुआ था बॉइफरेंड केता है कि इस तरह के लोग कभी भी सुदर्थ नहीं इसने शायद कुछ नया नाम ले लिया होगा देवन को धक्का लगता है क्योंकि इसे समझता है कि उसके फादर ही हो सकते है दूसरा नाम फिर औरत का होता है यह देवन पहेचान थी है यह उसकी मदर का ही नाम है वाफरेंड केता है कि इस औरत का कोई भी क्रिमिनल रेकॉर्ड नहीं है यह औरत अभी भी जिन्दा है देवन को अब शौक लगता है कि यह कैसे हो सकता है उसकी मदर अभी भी जिन्दा है उसका एड्रेस भी उसे मिल चुका है ये रात में ही अपनी मदर से मिलने के लिए निकलती है ये मदर की घर तक पहुचती है पर वहाग कोई भी नहीं होता ये रात बर वही रुकती है और सुबा पर उसे शिन वहाँ से पहार आता हुआ दिखता है ये शिन का पीछा करने लग जाते है ये आगे चल गर शिन को स्पार्ट नहीं कर पाते है पर शिन आगे से आता है और इनकी गाड़ी का काच अपने हेलमेट से तोड़ देता है देवन उसे कह देती है कि उसे अपनी मदर के बारे में पता है शिन को बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि अब उसे पैसे नहीं मिल पाएंगे देवन को अपनी मदर से मिलना है वो हॉस्पिटल में जाती है पर उसकी मदर बेड़ पर होती है उससे कुछ भी बात नहीं कर सकती डेउन अब शिन से बात करती है वो कहती है कि और एक चीज़ है जो मैं तुमसे पूछना चाहती है वो फिर मर्डरर की रेकॉर्डिंग शिन को सुनाती है शिन को मालूमने होता कि फादर मर्डरर है पर अब उसे फिर से खुशी होती है या वो फिर से उसे ब्लैकमेल कर पाएगा रात बर शीन घर पर नहीं आई थी, तो फादर बहुत ही वरिड हो चुके थे, शीन ने फादर को ऑस्पिटल में बुला लिया होता है, फादर शीन के बास आते और कहते हैं, यह चलो घर चलो, मैं सब एक्स्पेन करूंगा, फादर कहते हैं, कि तुम्हारी मदर ने तुम्हे यह कैसे तुम्हें यह सब बाते कह सकता था, रात में घर पर जब होते हैं, तो फादर कहते हैं, कि मैं तुम्हें इन सब से दूर रखना चाहता था, शीन फिर अपने फादर को अंदर बुलाती है, उनने रेकौर्डिंग सुनाती है, वो बुछती है, कि मुझे अब सच तुम मृड़र हो या नहीं हो सोरी मुझे पता था कि आम मर्डर नहीं होsak MARY जुह मैं हमेशा बोलता हो कभी भी इव जो पडिले श्न, माला अपने ऑलॉडर, आएफने भी मीस्टान, मिटगो एक भी मिले जोटी तो कुछ बच्चे मुझे बहुत ही तंग करते थे, एक दिन मैंने उसे बहुत मारा था, फादर उको स्कूल में बुलाया गया, मैंने फादर को कहा कि मैंने किया ही नहीं है, फादर ने भी मुझे पर बिलीव कर लिया था, वो मुझे से बहुत प्यार करते थे, मैंने उन्हे कहा था कभी भी मैरे स्कूल मत आना और उसके बाद वो कभी भी नहीं आये देउन अब रोने लग जाती है क्योंकि उससे अभी भी लगता है उसके फादर मर्ड़र हो सकते है देउन फिर निवस पर सुनती है कि जिस लड़के को मारा गया था, उसके फादर डॉक्टर है, जिस होस्पिटर की रिसिप देवन को मिली थी, उस रिसिप पर भी इसी डॉक्टर का नाम था, तो इन डॉक्टर के पास वो अब मिलने के लिए आ जाती है, वो अपनी मदर के बारे में डॉक्टर से पुछती है, तुम्हारे मदर और फादर एक बेबी के लिए बहुत ही ट्राइक कर रहे थे, डॉक्टर देवन को देखकर आप खुश है, अब डॉक्टर के बेटे के इंसिडन के बारे में देवन बात करने लग जाती है, देवन पूछती है कि जो वह इस था, इसके आलावा तुम्हारे पास कुछ सबूत है, कि इन्यापर ने विटन नोड्स दिये थे, ये नोड्स दॉक्टर देवन को दिखाता है, इस नोड्स पर एक एड्रेस है, देवन को याद आता है कि उसके फादर ने उसे एक एड्रेस लिखने के लिए बोला था, ये वही एड्रेस है, देवन confront करती है उसके फादर इन सब को मना कर देते हैं कहते हैं कि किसी की भी handwriting हो सकती है देवन को सिर्फ सत जानना है और उसके फादर अभी भी मना ही कर रहे है अब इसके बाद हमें पुलिस की investigation दिखती है देवन ने अपने फ्रेंड को दो नामों का पता निकालने ही लिका था अब फादर एक prime suspect बन जाते है पुलिस रात में घर आती है और दरवाजा खट-कट आती है देवन अपने फादर को अंफरंट कर ही रही थी पर वह चूप जाती है पुलिस का पीछा करते करते डॉक्टर भी वहाँ पहुच जाते जिनका बेटा किर्णायब हुआ था यह सि देवारते फादर बेहोस हो चुके थे इन्हें हॉस्पिटल में ले जाया जाता है हॉस्पिटल में फादर unconscious है और इन्हें फिर से conscience में आने के लिए दो त्रीन दिन लग सकते है डॉक्टर डिटेक्टर से बुछते है कि क्या अब ये case कतम हो जाएगा डिटेक्टर कहते है कि conscious में आने के बाद हम देवारते फादर को वहाई sample निकालने के लिए बोलेंगे अब 15 साल हो चुके है तो ये sample match करना बहुत ही difficult हो सकता है डॉक्टर को बहुत ही बुरा लगता है पुलिस अब देवारते घर की सब चान पिन करने लग जाते है देवारते है उसकी handwriting वो पुलिस उसे भी question कर सकते है देवन को उसके professor ने बुलाया होता है जिस professor ने उसे letter of recommendation दिया है वो अब उसे बोल रहे है कि मेरी अब इज़र ताव पर है ये professor बहुत डरे हुए है देवन के father ने professor को एक gift दिया था वो gift भी professor अब उसे वापस कर देते है प्रोफेसर देवन को बहुत ही help करते थे तो father ने एक letter लिखा था जिसमें वो बहुत ही thankful थे और एक gift भी professor को दिया था देवन रात में hospital में आती है उसके father अभी भी कोमा में ही है देवन फिर रोरने लग जाती है वो कहती है कि आप कभी भी मत उठना यही सही होगा उसे पता नहीं कि आप वो क्य करेगी पर वो नहीं चाहती कि उसके father कभी भी conscious में आये इसके बाद हम देखते देवन से सब कुछ पुछताच कर रहे है देवन को पता था कि उसके father murder है पर वो पुलिस से चुपा रहे थे इस detective को यह बात पता है देवन से सब कुछ सवाल हो पुछते है पर देवन सब ची बात पता चलती है देवन कुछ भी सचस बोलने रही तो डॉक्टर बहुत डिस्टब हो जाते है देवन के पास जाकर हो कहते है कि अगर मेरा बेटा जिन्दा होता तो तुम्हारी ही एज का होता इसके बाद देवन के father फिर से conscious में आ जाते है उनका voice sample लिया आ जाता है hospital के बाहर सब मीडिया विगरा होती है जल्ली से इस voice को testing के लिए भेजा जाता है जब इसे analyze हो करते है यह आवाज 15 साल पहले की थी इसे वज़े से match नहीं हो पाती अब देवन के father को he arrest नहीं कर सकते है यह सब देखकर doctor को बहुत सदमा लगता है यही पर बेट जाते है और रोन के लिए निकलते है यहाँ पर देवन ड्राइव कर रही होती है आज की रात लास्ट रात है इसके बात इस case की कुछ भी investigation नहीं होगी क्योंकि यह case आज रात के बार expire होने वाली है देवन फिर अपने father को जिस spot पर छोटे बच्चे की लास मिली थी वहां लेकर आती है देव देवन कहती है कि मैं आपको पुलिस में नहीं देने वाली सिर्फ मुझे जानना है कि आपने सच्छ में किया है या नहीं वो सिर्फ सच जानना चाहती है देवन के father 12 बचने का wait करते है यानि officially यह case अब expire हो जाती है इसके बात यह हसने लग जाते है यह कहते है कि जब तक सब कुछ ठीक हो जाएगा देवन कहती है कि अगर सर्चुच में तुम इंसान हो तू प्लीज माफी माँगो भगवान से माफी माँगो father कहते हैं मैंने सब कुछ तुमारे लिए ही किया है देवन बहुत ही डिस्टब हो जाती है वो कहती है हमें हमारे पापों का लिखता है कि डॉक्टर इन दोनों पर नजर रख रहे हैं डॉक्टर को अब अपने सन का बदला लेना है जब फादर गाड़ी में बैठ जाते हैं तो डॉक्टर जोर से आते हैं और अपनी गाड़ी उनकी गाड़ी से टकरा देते हैं फादर और डॉक्टर यह दोनों वो करने नहीं वाले देवन हॉस्पिटल में है और वो शायद कभी भी चल नहीं पाएगी पुलिस जब देवन को देखने के लिए आते हैं तो कहते हैं कि अब अमने फादर का प्राइस चित यह पेटी करेगी इसके बाद नेक सिन में हमें शीन दिखता है अमनी सिस्टर से व उसने फादर को समझने के कोशिच की पर यह समझने यह फादर के साथ रह नहीं सकती थी इसी वज़े से फादर को छोड़ कर यह चली के देवन की एक्च्वल मदर का नाम इसे पता है यह सब वो शीन को बता देती है शीन भी देवन की एक्च्वल मदर को कॉल लगाता है औ पर देवन के mother father कौन थे यह उससे मालूम नहीं था अब murderer यानि कि देवन के father को भी blackmail करने लग गया देवन के father ने kidnapping से जो भी सब पेसे कमाए थे यह सब उनने शिन को दे दिये देवन के father फिर psychopath की तरह देवन से प्यार करने लग गये अब इस मुवे में जब देवन को सब कुछ पता चला तो हमेशा से कन्फिलिक में थी क्योंकि उसके फादर एक अलगी कैरेक्टर थे हमेशा से उसका क्यार करते थे उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि उसके फादर भी ये सब कर सकते है जब उसे पता भी चल गया था तब भी अपने फादर को ही प्रोटेक्ट कर रही थी उसके मन में अभी भी उसे लग रहा था कि उसके फादर ये नहीं कर सकते अपने फादर का जब उसे असली रूप पता चला तब उसे पता था यो जीनी पाएगी उसका accident हुआ और वो unconscious है पर last में हमें दिखता है कि उसके आखे खुल जाती है सब कुछ बुरा ही हुआ है पर जीने की थोड़ी सी उमीद उसे आ जाती है यही आज की वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा मैं बहुत सारी इस तरह की मुविज लेकर आते रहे तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिवेशन आइकन दबाने में मत भूले अब फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिए